तो दोस्तों, पाकिस्तान और pakistani media फिर से एक बार हैरान और परेशान है, क्योंकि जिस तरह से किर्गिस्तान से ख़ास तौर से जो Pakistani students हैं उनको मार के भगाया जा रहा है, उससे पाकिस्तानी जो कि दुनिया भर में पहले से ही कई और देशों के द्वारा पाकिस्तानी नागरिकों, पाकिस्तानियों को उनके देश से निकालने की खबर तो आए दिन आते ही रहती है। और उसमें सबसे बड़ी हैरत की बात यह है कि अब जिस तरह से न सिर्फ वेस्ट के जो कंट्रीज़ हैं यानी पश्चिमी देश, बल्कि उन देशों से भी जहाँ पे इस्लाम धर्म के लोग ज़्यादा मानने वाले हैं, या यूँ कहें कि कई तो ऐसे देश हैं जो कि इस्लामिक देश हैं, वहाँ से भी पाकिस्तानियों को bhagaye jaane की रिपोर्ट आ रही है। और इनफैक्ट इससे पहले ही ऑफिशियली तौर पे यूएई और सऊदी अरब की तरफ से तो पाकिस्तानियों को दिए जाने वाले वीज़ा में न सिर्फ कटौती की है, बल्कि उनके ऊपर कई एक्स्ट्रा कानून और नियम लगाए हैं पाकिस्तानियों के लिए, ताकि बहुत ज़्यादा संख्या में पाकिस्तानी न आ सकें उनके देशों में। ख़ास तौर से उन रिपोर्ट के बाद जब यह पता लगा कि कई पाकिस्तानी हज के बहाने सऊदी अरब जा कर के वहाँ पे न सिर्फ भीख मांगने के काम में शामिल हो जाते हैं, बल्कि वहाँ पे बड़ी संख्या में कई इलीगल एक्टिविटीज़, गैर कानूनी धंधों में भी पकड़े गए। और अभी किर्गिस्तान जो कि एक और मुस्लिम बहुल कंट्री है, जहाँ के लगभग 90% लोग इस्लाम धर्म के मानने वाले हैं, वहाँ से जिस तरह से कई ऐसे वीडियो आ रहे हैं जिसे देख पाकिस्तानी काफ़ी बौखलाए हुए हैं, क्योंकि Pakistani students जो कि किर्गिस्तान में थे उनको न सिर्फ बुरी तरह से बेरहमी से कई बार पीटते हुए देखा जा सकता है, जिसके चलते Pakistani students है किर्गिस्तान से भाग रहे हैं और कई सोशल मीडिया का सहारा लेकर के उनको बचाए जाने की गुहार लगा रहे हैं। हालांकि किर्गिस्तान के अंदर जो Pakistani students के ऊपर जो हमले हो रहे हैं उसके पीछे यह बताया जा रहा है कि कुछ दिन पहले ही किर्गिज लोग यानी जो किर्गिस्तान के जो निवासी हैं, किर्गिज लड़कियों को इजिप्ट से आए लोगों ने छेड़खानी की, जिसके बाद कुछ नाराज़ किर्गिज लोगों ने उन इजिप्शियन स्टूडेंट से अपना रोष व्यक्त किया, जिसके बाद बताया जा रहा है कि उन इजिप्शियन लड़कों ने किर्गिज लोगों को ही पकड़ के धून दिया यानी उनको पीट दिया, जिसकी वीडियो जब पूरी सोशल मीडिया पर फैली किर्गिस्तान के अंदर, उसके बाद यह मामला काफ़ी तेज़ उठा और फिर किर्गिज लोगों ने यानी किर्गिस्तान के जो निवासी हैं उन्होंने बाहर से आए स्टूडेंट्स उनको पकड़ पकड़ के पीटना शुरू किया। हालांकि pakistani media यह नहीं बता रहा कि आखिर किर्गिज लोगों ने Pakistani students को क्यों मारना शुरू किया। क्या Pakistani students भी शामिल थे उन इजिप्शियन लोगों के साथ किर्गिज लड़कियों को छेड़ने के मामले में? हालांकि इसके ऊपर अभी जांच चल रही है। दोस्तों, इस पर आपका क्या कहना है, आप नीचे comment करके अपना राय व्यक्त कर सकते हैं। Thank you.